दम्मपद गाथा कथा नमबर 142 या 142 संतती नाम था उस प्रधान मंत्री का क्योंकि जितने भी राजगराने हुए हैं उनमें जो महा मत्त होता है उसको प्रधान मंत्री बोलते हैं संसकायद भासा में महा मात्ते बोलते हैं महा माने बड़ा और मत्त माने जो मात्रा को जानता हो ऐसे मत्त माने मस्त भी होता है क्योंकि मत्ते का दोनों ही है जो महा मंत्री होता है प्रधान मंत्री होता है वो मस्त भी हो सकता है और वो मात्रा को इस्तिती को जानने वाला भी हो सकता है दोनों ही पाली के अंदर आते हैं मत्त माने मस्त भी है और मत्त माने मात्रा जानने वाला मत्त यूब भी बोलते हैं जिसको जो मात्रा का ग्यान जानता है यानि कि परिस्तिती को जानता है तो महा मत्त उसी से बोलते है या मात्रा को जानता हो, क्वांटिटी को जानता हो, कब कितनी क्वांटिटी किस चीज के लिए बहतर है, एक तरह से परिस्तिती का मात्रा जानने वाला विशेशक हो गया, तो यह उसी की कहानी है, कहानी बहुत मज़दार है, जो पसंदी थे राजा, उनका जो महा मात्रता संत्रती, उसने एक वार एक असाध्य है, यानि कि जो साध्य करने में, जो सिद्ध करने में, सफल करने में काम बड़ा मुश्किल था, उस काम को किया, उस काम को करने से राज इवन को सुचारो रूप से चला सके राजा पसंदी तो धम के जानकार थे और वो धम में रत रहते थे और विपसना साधना करते थे मगर जो संतती था वो अपने नशे में पूरी तरह से चूर था यानि कि अगर महा मत कहें तो वो महा मस्ती था पूरी तरह से तो उसने वहाँ नर्थकियां, डांसर, पार्टियां, शराब और हुर्दंग पूरा उसने वहाँ जमगट लगा लिया क्योंकि पैसा उसको मिला, इनाम में बहुत सारा और वैसे भी वो महा माते था और वो इतना ज़्यादा नर्षे में और इन सब चीजों में हो गया कि उसे होस नी रहा जब वो ज़्यादा इसमें रम गया तो एक दिन वो देखता है कि एक नर्थकी जो डांस कर रही है, वो पूरी तरह से नाच रही है और सबका दिल जीत रही है और दिल जीते जीते क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जोड से नाच रही थी नासे नासे उसका हार्ट फिल हो गया और वो वहीं हैंड, इसपोर्ट, एड़ दैसपोर्ट मर गई ये देखके जो संकति था उसका सारा नसा उड़ गया हिरन हो गया क्योंकि कहां तो इतना बड़िया दिलकस नजारा चल रहा था चारो तरफ रंग ली लिए चल ले थी और कहां ये रंग में भंग पड़ गया और ये मर गई उसने देखा कि जिस नर्थकी के लिए जिसके लिए सभी लोग लालायत थे और सभी लोग उसको बाहों में भनने के लिए तयार थे उसके साथ नाचने को तयार थे और मौज मस्ती करने को तयार थे तो सभी लोग भैसे कांपने लगे वो खुद उसके हाथ पेर भी उसकी डेड़ बोड़ी को देखे कांपने लगे अब उस जो नर्त की थी उसको छूने का उसका मन नहीं हुआ क्योंकि वो डैड बोडी हो गई, लास हो गई तो उसको कैसे छूए आब उसको छूने से भी डल ने लगा कहां तो वो उसके सौंदरे के उसके रूप के प्यासे थे प्यासे थे, उसको छूने के लिए मचले थे और कहां आब उसके छूने से वो घबराने लगे इस इस्तितिने नसा तो उड़ाया ही उड़ाया उसका होस भी बापिस किया उसको समझ में आया कि यहां तो कुछ भी नित्य नहीं है मेरा इतना संस्यादन, इतना सारा कुछ पैसा यह सब मैंने कर रहा हूँ यह नित्य नहीं है, एक सेक्ड़ में यह बदल गया अनित्य हो गया, कतम हो गया यह देख के उसके अंदर धम समवेग भोचते जी से उतल पतल हुई धम समवेग जागा धम समवेग जागा, तो उस पर रुका ने गया और वो तुरंत ही भगवान बुद्ध की स्रण में जाने के लिए चल पड़ा असमय महां पहुँचा भगवान बुद्ध महां थे उन्होंने उसकी स्थिति को देखा, भाला जाना समझा और सारा को समझने के बाद में उसको धम की देशना दी उसको धम सिखाया उसको शांती हुई वो धम में आया धम ने उसको सारा दिया धम ने उसको बचाया धम ने उसका भै दूर दूर किया और जो गाथा उस समय कही वो इस प्रकार है यह गाथा अपने आपे बहुत ज़दा महत्पुन हैं इसमें तो-तिन सब्द बहुत कमाल के हैं आप इसे पर ध्यान देंगे क्योंकि यह बहुत important गाथा इसलिए हैं कि इसमें समणा और वम्ला का जिकर है अलंकतो चेपी समंग चरे संतो दंतो नियतो बहीचारी ये बहीचारी जो सब्दे है इसको ब्रहमचारी भी बोल सकते हैं पाली में ये बहीचारी है वैसे इसको ब्रहमचारी संस्काइब भासा में क्योंकि आधा रे पाली के अंदर नहीं होता सब्देसु भूतेसु निधाय दंडंग सो बही मणो सो सम्डो से बिक्कू इसमें जो बही मणो और जो सम्डो सब्द है बही मणो को संस्काइद भासा में ब्रहामन बोलते हैं तो अलंकतो चेपी समंग चरियंग अलंका तो माने होता है जो अलंकरित है यानि जिस पर अलंकार लगा हुआ है क्या अलंकार लगा हुआ है जैसे कोई आदमी डॉक्टर है कोई आदमी इंजिनियर है कोई प्रिधान मंतरी है कोई मुख्य मंतरी है कोई कौंस्टर है कोई किसी तरह का कोई सभासद है या कोई पुलिस में है या कोई कमांडर है या कोई मिनट्री में है या कोई बैद है या कोई दुकांदार है या कोई मजदूर है ये उसके अलंकरन है यानि कि जो उसका बताते हैं कि ये क्या चीज़ से विभुशित है किस काम में ये परंगत है और क्या काम वो करता है बेसिकली वो काम को बताते हैं और काम के लेबल को बताते हैं तो ये अलंकार है तो अलंकातो चेपी समंग चरेंग यानि कि जो अलंकार वाला है चेपी माने यदि भी समंग माने होता है शांत या समंग माने होता है समान बरावर और चरे माने जो चरे के योग है करे इसका मतलब यह हुआ कि जो अलंकार युगत है यानि कि जिसके पास पोजिशन है जो पोजिशन होल्डर है जो किसी पद पर है वो पद पर रहते हुए भी क्या कर सकता है शांती का काम कर सकता है समता की चरिया कर सकता है यानि सांत कर सकता है समता की चरिया कर सकता है समता का पैक्टिस कर सकता है सब को समान रूप से देख सकता है अगर कोई महामंतरी है प्रधान मंतरी है तो वो क्या कर सकता है सारी जनता को समानता से देख सकता है संतो दंतो नियतो वही चारी संतो माने होता है जो संत होता है और जो निश्चित होता है उसको संतो बोलते है दंतो मानो जिसने सयम किया हुआ है अपने आपको संयत किया हुआ है उसको संयत वाले को बोलते है यानि कि जो शांत है जो सहियत है नियतों का मतलब है जो बुलकुल इस्तिर है यानि कि किसी को देखके असिस्तर नहीं होता है इस्तिर नहीं होता किसी को देखके हमेशा सब के लिए इस्तिर रहता है एक सा रहता है बही चारी बही चारी का मतलब है जो बहार वाली चरिया करत सब्वेसु का मतलब है सब में भूतेसु माने हैं प्राणियों में और निधाय माने हैं एक प्रफ रखकर या हटा कर या गड़वा कर दंडंग यानि कि जितने भी लोग हैं उनमे जितने भी प्राणी हैं उनमे जो दंड है जो क्रूटा है जो क्रोध है उसको इतरफ रखकर साइड को रखकर सो बहीमणो सो समणो से भिकू यानि वह बहीमण है वह समण है और वह भिकू है इसमें जो ये सब्द आ रहा है से वमणो, सा वमणो, सा समणो और से भिक्कू ये जो इसमें सब्द आता है या सो वमणो, सो समणो और से भिक्कू सो का मतलब होता है वह है और सा का मतलब होता है इस तरीक लिए आता है सा बेसिकली ये हर्जिगे पाली में इस्तमाल किया गया है ऐसा ही सब्द लिया हुआ है क्योंकि जिन लोगों ने इसको लिखा है उन्होंने इसको ब्राहमन करके लिखा हुआ है और ये भगवान बुद्रिव क्योंकि समन को बोलते हैं समडो तो वमन को बोलते हैं वमडो ये वमडो वहाँ से आता है समना या वमडा यानि दोनों के लिए है वमन का मतलब है जो बहार से आए हुए है और समन का मतलब है जो स्वयम में रहते हैं यहां रहते हैं तो बेसिकली जो मन होता है मन माने होता है सद करना साउंड करना यानि मन जो लगा हुआ है जैसे समन और वमन इसको खास तोर से समझे क्योंकि ये समन वमन बहुत वार आएगा या ब्रहामनों और समनों बहुत वार आएगा या वमनों और स्रमनों यानि कि समन भी बोलते हैं इसको बहुत बार आएगा, तो मन माने क्या है, मन माने है, to sound, यानि कि sound करना, कैसे रहे, it's sound good, it sounds better, यतना जैसे ही अच्छी तरह से आवाज कर रहे, यानि कि अच्छा लग रहा है, तो sound का मतलब है कि उससे, उसकी जो इस्थिती है, वो कैसी है, तो sound का आना का मतलब यह है, कि अगर कोई वही मन है, वही मन का है, कि वो बाहर की आवाज है, उसकी जो आवाज आ रही है, वो बाहर की आवाज है, यहां के इस जगे के रहने की आवाज नहीं है, वमर वो व्यक्ति होता है जो एक समूदाय में बाहर से आता है एक गाउं में बाहर से आता है एक महले में बाहर से आता है एक दफ्तर में बाहर से आता है या एक देश में बाहर से आता है तो बाहर की आवाज मानी जाती है अंदर महले की या परिवार की या सेहर की आवाज नहीं है जैसे एक देश के अंदर 20 अगर सेहर हैं तो अलगलग सेहर के लिए लोग कहते हैं ये मेरा सेहर है ये तुमारा सेहर है तो बाहर वाला सेहर हो गया ये अंदर वाला सेहर हो गया मगर अक्रिसी दूसरे देश में जाते हैं तो हम कहते हैं वो हमारा देश है और ये बाहरवाला देश है तो ये वमन हो गया इससे जो आदमी आएगा वो वमन हो गया तो ये बाहरवाले को हम ऐसा जो बोलते हैं वो बोलते हैं कि इसको वन मोलते है और वही माने बाहर हो गया और मन माने अवाज हो गया यानि बाहर की अवाज और समन माने हो गया से माने होता है निजपाली के अंदर स्वेम की अवाज निज माने माई सेल्फ ओंस वन यानि कि हमारी खुद की और मन माने होता है आवाज यानि और जिसको अमन बोलते हैं अमन का मतलब है ए मन यानि के कोई इसके अंदर साउन नहीं सांत हो गया अमन भी बोलते हैं बाद में इसको तो अमन है या समन है या वमन है ये बुलकुल किलियर हो जाना चाहिए और वही चरिया और ब्रह्म चरिया दोनों एक सब्द है ब्रह्म चरिया जो होता है वो संस्कायद भासा है उन्होंने अपने हिसाब से जो बाहर के लोग पे उसको बही को ब्रह्म बोलते थे यहां के लोग बाहर वालों को बही बोलते थे उन पर भही बोलना नहीं आया इसलिए उसको ब्रहम बोलते थे तो वो ब्रहम करके बाहर की चरिया हो गई और जो अंदर की चरिया है घर के अंदर की उसको जो चरिया बोलते हैं वो यहां के लोगों की चरिया रहेगी जिसको समणो चरिया बोल सकते हैं समन चरिया या स्रम चरिया बोल सकते हैं या स्रम चर बोल सकते हैं नाम इसका ऐसा पड़ता है तो यहां भगवान बुद्ध कहते हैं कि जिसके पास अलंकार है जिसके पास पोजिशन है जो कहीं कोई ताकत रखता है वो व्यक्ति भी भिकुल हो सकता है तब जब वो सब को समत और समानता की चरिया करे और जितने भी लोग हैं उनको दंड ना दे चाहे वो प्रानी जैसे भी है जो भी प्रानी हैं सारे उनको दंड ना दे तो ऐसा चाहे बाहर का व electr harmonic है यह भारत का वquatती है वो भिक्कू है वो अच्छा व्यक्ती है ये बहुत important गाता है क्योंकि भगवान बुद्गी इस गाता के अनुसार इसमें बाहर के लोगों का विजिक्र है और इसमें अंदर के लोगों का विजिक्र है तो उसमें दो तरह के लोग थे एक समन और एक वमन यानि वहीमन और समन समर को बाद में सर्मन बोलते हैं और बही मन को ब्रहमन या वमन बोलते हैं धन्यवाद आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़नी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को استعمال करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको chhoot है लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ बतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामूँ संगं सरेणं गच्छामूँ तूथियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामूँ दूथियं पी बुद्धं सर्नं गच्छामी दूथियं पी दम्मं मर्सेणं गच्छामूँ दूथियं पी दम्मं सर्नं गच्छामी दूथियं पी संगं सर्नं गच्छामूँ बुखियं पी संगं सर्णं गच्छामी तर्थियं पी बुद्धं सर्णं गच्छामी बुखियं पी संगं सर्णं गच्छामी तर्थियं पी संगं सर्णं गच्छामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी कामेस मिच्छ चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी